नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है Sandeep's Tutorial पर। आज हम पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड की पांचवी कक्षा के हिंदी विषय का पाठ छः Imandaar Balak पढ़ेंगे एवं उसका अभ्यास करेंगे। चलिए पाठ पढ़ना शुरू करते हैं। कृष्णपुर गांव की पाठशाला में गुरुजी गणित की कापियां जांच रहे थे। कृष्णपुर नाम का एक गांव था, उसकी पाठशाला मतलब स्कूल में गुरुजी, गुरुजी का मतलब होता है मास्टर जी, गणित की कापियां, गणित मतलब मैथ्स, हिसाब, हिसाब की कापियां जांच रहे थे। जांचना मतलब चेक करना, चेक कर रहे थे। आज बहुत कम बच्चों ने गृह कार्य किया था। गृह कार्य होता है घर का काम। आज बहुत कम बच्चों ने घर का काम किया था। शायद सवाल कुछ कठिन थे। शायद सवाल कुछ कठिन का मतलब होता है मुश्किल थे, लेकिन ताज्जुब की बात थी कि गोपाल के सारे सवाल ठीक थे। ताज्जुब का मतलब होता है हैरानी, लेकिन हैरानी की बात थी कि गोपाल के सारे सवाल ठीक थे। गुरुजी गोपाल का गृह कार्य देखकर प्रसन्न हो गए। प्रसन्न मतलब खुश होना। वह उसका गृह कार्य देखकर प्रसन्न हो गए। उन्होंने गोपाल की पीठ थपथपाते हुए कहा, पीठ थपथपाना मतलब उसको शाबाशी देना। उन्होंने गोपाल को शाबाश देते हुए कहा, देखो बच्चों, गोपाल ने कितनी खूबसूरती से सारे सवाल हल किए हैं। इसके, उसने इसके लिए पूरी मेहनत की है। आपको गोपाल से सीखना चाहिए। यह सुनकर गोपाल अचानक फूट पड़ा। फूट पड़ा मतलब रो पड़ा। गोपाल को इस तरह रोते देख सभी बच्चे हैरान रह गए। सभी बच्चे हैरान थे यह देखकर कि मास्टर जी ने उसकी तारीफ की है, लेकिन फिर भी गोपाल क्यों रो रहा है। गुरुजी भी एकटक उसे देख रहे थे। एकटक का मतलब होता है बिना पलक झपकाए देखना। उन्होंने उससे रोने का कारण पूछा, लेकिन गोपाल सुबक रहा था, लेकिन गोपाल अभी भी रो रहा था। आखिर उसने धीरे से उठकर कहा, मास्टर जी आपने मेरी इतनी तारीफ की, लेकिन मैं वास्तव में, वास्तव का मतलब होता है असल में, लेकिन मैं वास्तव में इसके लायक नहीं। मैंने ये सारे सवाल अपने आप नहीं किए। इनमें से कुछ सवाल मैंने अपने मित्र की कॉपी से उतारे हैं। मित्र का मतलब होता है दोस्त। इनमें से कुछ सवाल मैंने अपने मित्र से देखे हैं, इसलिए मैं तारीफ का नहीं दंड का भागी हूँ। दंड का मतलब होता है सज़ा। इसलिए मेरी तारीफ नहीं करनी चाहिए, बल्कि मुझे दंड दिया जाना चाहिए। नहीं गोपाल, मास्टर जी मंद मंद मुस्कुराते हुए कहा। मास्टर जी ने मंद मंद मुस्कुराते हुए कहा, मास्टर जी ने क्या कहा? मंद मंद मतलब धीरे धीरे मुस्कुराते हुए कहा, नहीं गोपाल, बेशक तुमने सवाल देखकर किए हैं, पर तुम्हारी सच्चाई और ईमानदारी प्रशंसा करने के योग्य है। ये तारीफ के काबिल है जो तुमने अपनी ईमानदारी दिखाई है, सच्चाई से तुमने सारी बात कह दी है। तुम सच्चे और ईमानदार ही नहीं अपितु साहसी भी हो। अपितु का मतलब बल्कि, साहसी मतलब बहादुर। तुम सिर्फ सच्चे और ईमानदार ही नहीं बल्कि बहादुर भी हो। गोपाल का हृदय रोमांचित हो उठा। हृदय का मतलब होता है दिल, रोमांचित मतलब खुश होना। गोपाल का दिल खुश हो गया। सभी विद्यार्थी कभी गोपाल और कभी मास्टर जी को देख रहे थे। तो यह था हमारा पाठ। अब हम इसका अभ्यास करेंगे। नीचे गुरमुखी और देवनागरी लिपि में दिए गए शब्दों को पढ़ो और हिंदी शब्दों को लिखने का अभ्यास करो। यह जो शब्द नीचे दिए हैं इनको आपने पढ़ना है एवं लिखना भी है। जैसे पंजाबी में लिखा है हल, तो हिंदी में लिखेंगे हल। गुरु गुरु, सच्चा सच्चा, कृष्णपुर कृष्णपुर, मित्र मित्र, दंड दंड। उसके बाद है नीचे एक ही अर्थ के लिए पंजाबी और हिंदी भाषा में शब्द दिए गए हैं, इन्हें ध्यान से पढ़ो और हिंदी शब्दों को लिखो। ये इधर पंजाबी में कुछ शब्द दिए हैं, दूसरी तरफ उनको ही जो है हिंदी में लिखा गया है। इसको भी आपने पढ़ना भी है एवं लिखना भी है। जैसे है पिंड, इसको हिंदी में लिखेंगे गांव। कम, इसको हिंदी में लिखेंगे कार्य। हृदय, हिंदी में लिखेंगे हृदय। कर, इसको हम लिखेंगे गृह। योग, तारीफ, हिम्मती, साहसी। चलिए आगे करते हैं। आगे है पढ़ो, समझो और लिखो। ये नीचे कुछ वर्ण दिए गए हैं, इनको जोड़कर एक शब्द बना है। इसमें ध्यान देने वाली चीज़ ये है कि ये दो वर्ण हैं, एक वर्ण के नीचे ये हलंत का जो है हलंत लगी हुई है, जिस वर्ण के नीचे हलंत लगी होती है उसको हम आधा बोलते हैं। देखिए क्रि श, कृष बन गया, उसका बना कृष्ण। स ट स्ट मास्टर, स त स्त वास्तव, त र त्र मित्र, स क स्क मुस्कराते, ग य ज्ञ योग्य, च च च सच्चाई, ज ज झ ताज्जुब। आगे शब्दार्थ हैं, ये शब्दों के कुछ अर्थ हैं, हम इसको पढ़ेंगे। पहला है गृह कार्य, घर से हल करके लाया जाने वाला काम। ताज्जुब, ताज्जुब का मतलब होता है हैरानी। दंड, दंड का मतलब होता है सजा। रोमांचित, रोमांचित का मतलब होता है जिसके रोएं खड़े हों, पुलकित या खुश। उसके बाद है सुबकना, धीमी आवाज में रोना, इसको हम सुबकना कहते हैं। मंद मंद, मंद मंद का मतलब होता है धीरे धीरे। आगे प्रश्न उत्तर दिए गए हैं, चलिए हम ये सारे प्रश्न उत्तर करते हैं। पहला प्रश्न है, गुरुजी ने किस विषय का गृह कार्य दिया था? आप जानते हो कि गुरुजी ने गणित का गृह कार्य दिया था। सो इसका उत्तर होगा, गुरुजी ने गणित विषय का कार्य दिया था। जिस बालक के सारे सवाल ठीक थे उसका क्या नाम था? तो इसका उत्तर आएगा, जिस बालक के सारे सवाल ठीक थे उसका नाम गोपाल था। गोपाल रोने क्यों लगा? उत्तर, गोपाल इसलिए रोने लगा क्योंकि उसने कुछ सवाल अपने मित्र की कॉपी से उतारे थे। चौथा प्रश्न है, गोपाल ने मास्टर जी के सामने क्या कहा? उत्तर, गोपाल ने मास्टर जी से कहा कि वह तारीफ का नहीं दंड का भागी है। पांचवा, मास्टर जी ने गोपाल के किन गुणों की प्रशंसा की? प्रशंसा मतलब तारीफ की। उत्तर, मास्टर जी ने गोपाल की सच्चाई और ईमानदारी की प्रशंसा की। अब हम इन शब्दों के वाक्य बनाएंगे। पहला शब्द है पीठ थपथपाना। पीठ थपथपाना का आपको बताया था मतलब, इसका मतलब होता है शाबाशी देना। मास्टर जी ने गोपाल की पीठ थपथपाई। दूसरा है फूट पड़ना। फूट पड़ना का मतलब होता है रोना। मास्टर जी की बात सुनकर गोपाल फूट पड़ा। मंद मंद मुस्कुराना। मंद मंद मुस्कुराना का मतलब होता है धीरे धीरे मुस्कुराना। मास्टर जी मंद मंद मुस्कुराने लगे। आगे है रोमांचित होना, खुश होना। गोपाल का हृदय रोमांचित हो गया। आगे है समझो। पहला है इसमें सवाल, प्रश्न। यह पर्यायवाची शब्द हैं, यानी कि समानार्थक शब्द हैं। सवाल, सवाल का जो है पर्यायवाची होता है प्रश्न। तारीफ, तारीफ का पर्यायवाची होता है प्रशंसा। ताज्जुब, ताज्जुब का मतलब होता है हैरान। दोनों शब्दों का एक ही अर्थ है। उसी तरह मास्टर और गुरु, दोनों शब्दों का एक ही एक ही अर्थ है। आगे देखो, समझो और लिखो। इसमें इसको आपने समझना है और लिखना है। यह विशेषण दिए गए हैं। जैसे पहला है सच्चा, सच्चा से बना सच्चाई। ईमानदार, ईमानदार से बना ईमानदारी, यह विशेषता है। खूबसूरत, खूबसूरत से बना खूबसूरती। साहस, साहस से बना साहसी।
ये आगे कुछ उल्टे अर्थ वाले शब्द दिए गए हैं जिनको हम विलोम शब्द कहते हैं। ईमानदार, ईमानदार का उल्ट होता है या विलोम होता है बेईमान। सच्चा, सच्चा का उल्ट शब्द होता है झूठा। लायक, नालायक। दंड, इनाम, प्रश्न, उत्तर, ठीक और गलत। उसके बाद इनसे हमने नए शब्द बनाने हैं। चलिए इनसे हम नए शब्दों, इन शब्दों से हम नए वाक्य बनाएंगे, ठीक है, सॉरी नए शब्द बनाएंगे। देखिए इसमें पहला शब्द है स्ट, स्ट। इससे क्या बनेगा? मास्टर, स्टेशन, स्टार, पोस्टर। दूसरा है त्र, त्र से बना पत्र, चरित्र, मित्र, त्रिकोण, त्रस्त। उसके बाद है नह, नह से बना नन्हा, कान्हा, उन्हें, इन्हें, नन्नी। उसके बाद है च, च का मतलब च से बनेगा बच्चा, सच्चा, कच्चा। उसके बाद है न, न से बनेगा अन्न, संपन्न, उत्पन्न, प्रसन्न। इसके बाद है विराम चिन्ह लगाओ। ये करने से पहले चलिए देखते हैं रचनात्मक कौशल। इसमें क्या करना है, इस कहानी से मिलने वाली शिक्षा के सूत्र वाक्यों। देखो इस कहानी से हमें कुछ शिक्षा भी मिली है। क्या शिक्षा मिली है? पहली शिक्षा है ईमानदार बनो, दूसरी है सच बोलो, तीसरी शिक्षा है साहसी बनो। इसको आपने एक चार्ट पर लिखकर कक्षा में लगाना है। चलिए अब इस वाक्य में विराम चिन्ह लगाते हैं। मास्टर जी, आपने मेरी तारीफ की, लेकिन मैं वास्तव में इसके लायक नहीं, क्योंकि यह सब गोपाल ने बोला है, संबोधन किया है मास्टर जी को, इसलिए हम यहाँ पर इन्वर्टेड कोमा लगाएंगे, उद्धरण चिन्ह लगाएंगे, उसके बाद कोमा लगाएंगे, जिसको हम अल्प विराम कहते हैं। मास्टर जी, आपने मेरी तारीफ की, लेकिन मैं वास्तव में इसके लायक नहीं, पीछे विराम चिन्ह। धन्यवाद। आप सबने इसको अच्छी तरह से पढ़ा। आशा है कि आपको यह पाठ पूरी तरह से आ गया होगा। एक बार फिर से आप सभी का धन्यवाद।